हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको किलिंग मी सॉफटली ये 2002 की थ्रिलर मिस्ट्री हॉलिवड मुवे एक्स्टोरी लगती है पर उसके बाद एक बहुत ही अच्छी थ्रिलर बन जाती है तो चली इसे एक्स्टोरी करना स्टार्ट करते है वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे में रिक्वेस्ट करना जाता हूँ कि अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए तो चली वीडियो शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें दीखता है कि माउंटन पर कुछ लोग हाइक कर रहे होते है यहीं हाइकिंग करते हुए एक्सिडेंट हो जाता है और सब लोग मर जाते है इसके बाद हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम हता है ऐलिस यह हमें दिखती है यह जोब मूवी है इसके स्टोरी Alice हमें बता रही है. Alice का घर दिखाया जाता है और Alice हमसे कहती है उसके ज़़ादा कुछ फ्रेंड्स नहीं है उसके फैमिली के साथ भी रिलेशन्शिप अच्छे नहीं है. Alice उसके बॉइदे लंडन में रहती है. Alice हमें यह सब बता रही है इससे पता चलता है कि वो एक ordinary life जी रही है जो उसे जादा पसंद नहीं है इसके बाद Alice अपने काम पर जा रही होती है रस्ता क्रॉस करने के लिए फुटपात पर वो रुखती है तभी उसे Adam दिखता है Alice जब उसे देखती है तो उसे वो attracted हो जाती है जब रस्ता क्रॉस करती है आगे चलती है तभी उसे ही देख रही होती है उसका office पीछे होता है पर सोचते सोचते वो आगे चली जाती है office के बाहर रुखती है और Adam कहा काम करता है यह वो देख लेती है आज दिन बर वो Adam के बारे में सोचते रहती है Alice का जब lunch break हो जाता है तो Adam को जिस bookstore में जाते हुए उसने देखा था वही वो पोच जाती है वो Adam को छूपके से देखती है पर Adam उसे spot कर लेता है वो फिर से बाहर निकलती है तो Adam वही खड़ा होता है अब Alice हमसे कहती है कि Adam ने मेरे लिए एक taxi मंग हुए यानि कि यह दोनों Adam के घर जाने वाले है यह जो story है यह Alice बता रही है अगर आपको लगा कि यह कुछ illogical है पर उसके mind में इसी तरह के से इस story बनी है तो यही वो बता रही है Adam और Alice एक दूसरे से attracted है तो यह directly Adam के घर पर आ जाते है एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है जब Alice यहाँ से जा रही होती है तो Adam उससे कहता है कि कल भी तुम आना Alice कहती कि मैं काम करने वाली हूँ Adam कहता है तो आज रात आ जाना Alice को जो बोलती नहीं Adam कहता है कि जब भी तुमें लगे तब तुम आ जाना मैं यही रुकूंगा Alice ने अपने boyfriend पर चिट किया है तो उससे बहुत guilty महसूस होता है उसका जो routine चल रहा था उससे वो continue करना चाहती है वो Adam को भुलाने की कोशिश करती है पर book stand के यहाँ Adam की photo देखती है Adam पर एक book लिखी गई होती है Adam actual में बहुती बड़ा hiker है hiking करते वक्त एक accident हो था जिसमें बहुत सारे लोगों की जान उसने बचाई थी Alice को Adam से मिलना होता है वो अपने आपको रोक रही थी पर वो पर रोक नहीं पा रही वो directly Adam के पास आ जाती है और यह दोनों फिर से intimate हो जाते है Alice फिर Adam से कहती है कि मैंने तुम्हारी book पड़ी Adam कहता है कि वो मेरी book नहीं है वो मुझ पर based है Adam फिर उस accident के बारे में कहता है Adam ने accident में लोगों को बचाया था पर उसमें ही और भी लोग थे जो मर गई थे Adam फिर इनके बारे में कहने लग जाता है कहता है कि यह बहुत ही unfortunate accident था यह होना नहीं चाहिए था Adam की एक girlfriend थी जो भी इस accident में थी उसे उसके लिए बहुत ही बुरा लगता है जै कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि 20,000 feet की उचाई में कैसा महसुस होता है Adam फिर fish pot की पास जाता है fish को pot से बाहर निकालता है तो fish फड़फड़ाने लगता है Adam खेता है कि इसी तरीके से हमें भी महसुस हो रहा था इस हाथसे को अब 2 साल हो चुके है अब Alice Adam से कहती है कि मैं किसी के साथ हू Adam कहता है कि पर तुम अब यहा हो अपने काम से घर जाते वक्त Alice को अपने boyfriend का कॉल आता है या वर उसे I love you कहता है तो Alice भी कह देती है Alice को बहुत ही guilty महसुस होता है तो रात में अपने boyfriend के साथ break up कर लेती है उसके boyfriend को कुछ समझ में नहीं आता वो उसे पुछता है कि ऐसा क्यों कर रही हो Alice कहती है कि मैं किसी और से मिली हूँ उसका boyfriend पुछता है कि हम एक साथ रहते है और फिर भी तुम किसी और से मिल रही थी इसे बहुत ही hurt महसुस होता है और इनका break up बहुत ही बुरा होता है Alice फिर घर से निकलती है और Adam की हाज आती है वो door knock करती है तो वहाँ से एक लड़की आती है Alice को children में सुस होता है उसे लगता है कि Adam की एक girlfriend होकी ये लड़की Alice को बिठाती है और फिर कहती है कि वो Adam की sister है इसके बाद Alice को ज़रा अच्छा लगने लगता है Adam की sister का नाम Deborah होता है और Deborah को Alice के बारे में सब कुछ मालूम होता है ये दोनों बात करने लग जाती है पर Deborah कहती है कि मेरा brother एक hero है पर ये चीज वो भूल जाता है जो accident हुआ था इसमें उसने लोग को बचा ही था पर जो लोग मर गए उनके लिए वो अपने आपको जिमेदार मानता है ये एक accident था और ये किसी के साथ भी हो सकता था ये वो भूल जाता है Deborah Alice को एक drink offer करती है और कहती है कि अब तुम उसके साथ हो यही important है Alice को यहाँ पता चलता है कि Deborah थोड़े दिनों के लिए बाहर कही थी इसलिए Adam उसके घर में रह रहा था Deborah एडम के घर का पता उससे दे देती है Alice जब एडम के घर पर पोच्छती है तो Adam वहाँ नहीं होता बाहर बहुत ही थंडी होती है पर यह बाहर ही रुखती है एडम जब वहाँ पोच्छता है तो उससे देखकर बहुत ही खुश होता है एक दूसरे के साथ रात बिताते है जब सुभा होती है तो एडम की इंटर्व्यू लेने के लिए मैगजिन से एक जनरलिस्ट आती है एलिस को काम के लिए जाना होता है पर उसे उसके कपड़े नहीं मिल रहे होते है सब जगाव ढूर्णने लग जाती है एक कपड़ के पास आती है तो कपड़ वो लॉक होता है सब रावाज शेक करती है तो उसे एक चावी कपड़ की मिल जाती है पर तभी उसे उसका shirt दीख जाता है और वो पहन लेती है या Alice उपर के रूम में होती है और Adam का नीचे interview चल रहा होता है Adam के phone पर call आता है जो Alice उठाती है पर वहाँ से कोई भी आवाज नहीं आती Alice कोई ज़रा suspicious लगता है पर वो इसे जाने देती है Alice ready हो जाती है और work के लिए जा रही होती है तभी Adam में देखता है और interview के बीच में ही उठकर उसके पास आ जाता है उसे कहता है कि आज दिन भर मैं तुम्हारे बारे में सोचने वाला हूँ Alice भी कहती है कि मैं भी तुम्हारे बारे में सोचूंगी Adam बोचता है कि क्या तुम्हें हाइकिंग सिखनी है Alice भी इंटरेस्टेट होती है तो Adam फिर कहता है कि काम हो जाने के बाद तुम यहाँ आ जाना वे तुम्हें लेकर जाओंगा Adam फिर Alice का काम हो जाने के बाद उसे इंडोर हॉल में बूला लेता है जहाँ पर वो मांटनें क्लाइविंग की प्रैक्टिस कर सकते है यहाँ पर Adam की सिस्टर डेवरा भी है डेवरा एलिस को बॉल चेंडने के लिए रोप वेगरा लगाती है उसके शूज वेगरा टाय करती है उसे उपर चेंडने में हेल्प करती है जब Adam एसब देखता है तो एलिस की पास आ जाता है डेवरा को एलिस से दूर कर देता है एलिस को कहता है कि वो मेरी सिस्टर है पर मैं उसे बहुत ही हेट करता हूँ इसके बाद हम देखते है कि एलिस अपने फ्रेंड से मिल रही है वो अपने friend को कहती है कि जब से वो इस new relationship में है तो वो बहुत ही बदल चुकी है उसकी life बहुत ही excited है ताकि जो friend है यही उसके ex-boyfriend की भी friend है उसकी friend कहती है कि break up हो जाने के बाद उसका बहुत ही बुरा हाल हो चुका है Alice की friend उसे समझाती है कि तुम सिर्फ Adam से attracted हो पर सिर्फ attraction की वज़े से यह कुछ अच्छी relationship होगी ऐसा कोई भी 100% sure नहीं है Alice को ऐसा नहीं लगता Alice कहती है कि हम दोनों की relationship बहुत ही अलग है Alice अपने friend से मिलकर रस्ते से जा रही होती है और अब वो Adam से मिलने वाली है रस्ते पर एक आदमी उसकी purse ले लेता है और भागने लग जाता है Adam भी उसे मिलने ही आ रहा था तो यह सब वो देख लेता है और उस आदमी की पीछे वो भागने लग जाता है आगे चलकर उसे वो पकड़ लेता है Alice भी थोड़ी देर में वहाँ फोज जाती है इस आदमी को Adam बहुत मार रहा होता है और मारते मारते उसे मार भी सकता है तो इसलिए Alice उसे रोग लेती है Alice को अगर कुछ हो जाता तो यह सेह नहीं पाता वो रेलाइस करता है को Alice से बहुत प्यार करता है और Alice को कही भी डालता है वो फिर उसे बुच्छता है क्या तुम मुझसे शादी करोगी Alice को अजिप लगता है कि जादा जल्दी हो रहा है पर फिर भी वो भी उसके बहुत ही पैर में है तो हा के देती है एक दिन घर के बाहर Alice को एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा होता है कि अपना दिमाग तुम यूज़ करो तुम एडम के बारे में एक्च्छल में कितना कुछ जानती हो Alice को बहुत ही वियर्ड लगता है और एडम को लेटर दिखाती है Alice एडम को ये भी कही थी कि एक फोन कॉल आया था जिसमें कोई भी बात नहीं कर रहा था एडम कहता है कि इस पर जादो तुम ध्यान मत दो अगर फिर से तुम्हारे साथी हुआ तुम मुझे बताना एडम और एलिस शादी करने वाले होते है एडम उसे एक टाउन में लेकर आता है एडम का फैमिली चर्च होता है जिसमें वो शादी कर लेते है ये बहुती ब्यूटिफुल जगा होती है एडम को बच्पन में जो भी स्पॉट्स अच्छे लगते थे ये सब वो ऐलिस को दिखाता है एलिस भी आज बहुत ही खुश होती है एडम एलिस से कहता है कि मैं बिलीव करता हूँ कि हर आदमी के दो पीसे होते है वो दूसरा पीस उसका सोल मेट होता है यही हम हमेशा से ढूनते रहते है एडम कहता है कि तुम ही मेरी सोल मेट हो Adam plan बनाता है मैरे celebrate करने के लिए वो Alice के साथ trekking पर जाना चाता है जगा बराते हैं यह वो कबड़े change करते है कबड़े change करते हैं वक्त Alice जब nude होती है तो Adam उसके photo निकालना चाता है Alice शर्मा रही होती है पर वो confidently उससे photo निकालने के लिए कहता है यह photo उसने statue के पास निकाली होती है मुवे में आगे आपको इसका और भी significant पता चलेगा Adam फिर photo लेने के बाद एक flare gun निकालता है और उसे आकाश में चलाता है As a fireworks यह काम करता है Alice पुछती है कि तुम्हें यह flare gun कैसे मिली Adam कहता है कि hikers के लिए church में supplies होते है मैंने अलग imagine किया था Adam कहता है कि तुम्हारा honeymoon तुम कभी भूल नहीं पाऊगी Adam Alice को लेकर आगे जाता है और Alice भी उसे follow ही करती रहती है रात हो जाती है पर फिर भी उसे follow ही कर रही है थोड़ा आगे चलकर river के पास एक beautiful घर होता है जो उनके लिए होता है Alice को यह देखकर बहुत ही अच्छा लगता है यह अंदर जाती है तो Adam उसके लिए drink बनाता है Adam फिर घर में एक hook फिट करता है उसने उसके साथ एक silk ribbon भी लाई होती है यह ribbon वो उस hook को बानता है यही ribbon वो Alice के गले को भी wrap कर देता है यह दोनों फिर इसी तरह के से intimate हो जाते है Alice कहती है कि उस दिन मैंने सब control छोड़ दिया मेरी सास पर भी Adam का ही control था और उसे यह बहुत ही अच्छा लगा था अब थोड़े दिन गुजर जाते है और एक दिन घर के बाहर Alice को एक letter मिलता है इस letter में लिखा होता है कि Adam से शादी करना यह एक mistake थी Alice को लगता है कि उसका ex boyfriend यह सब कर रहा होगा इसलिए उसे वो call लगाती है यह call उसके friend ही उठाती है Alice की friend और उसका ex boyfriend यह दोनों अब relationship में है Alice इस letter पर जादा ध्यान नहीं देती एक दिन Adam Alice को एक party पर लेकर जाता है यह सब उसके mountain चड़ने वाले सब friends की party होती है इस party में Adam को सब घेर लेते हैं और Alice से वो बात नहीं कर पाता वोसे बहुत ही अकिला मैसुस होता है यहाँ पर डेवरा भी होती है तो Alice के पास आ जाती है Alice को जरा अपसेट देखकर पूछती है कि हुआ क्या है Alice कहती कि मेरा जरा सर दुख रहा है लेबरा Alice का हाथ लेती है और से एक्क्यप्रेशर करने लग जाती है थोड़ी देर में Alice को अच्छा लगने लग जाता है लेबरा ने Alice के लिए एक नेकलेस लाया होता है जो Alice को देती है Alice को भी नेकलेस बहुत ही अच्छा लगता है Alice जब थोड़ी दिर में फिर से पार्टे में घुलमें जाती है तो Adam के फ्रेंड भी Alice की और Adam की शादी हो गई है इस वज़े से सेलिबरेट करने लग जाते है इस रात के बात फिर से Alice का रूटिन जैसे चल रहा था वैसा चलने लग जाता है एक दिन जब वो जॉब पर होती है तो उसे रिपोर्टर का कॉल आता है ये रिपोर्टर कहती है कि जब मैंने Adam पर स्टोरी पब्लिश की तो एक लड़की का मुझे कॉल आया वो क्लेम कर रही थी कि Adam ने उसका रेप किया है उस लड़की ने क्या कहा था और उस लड़की का एड्रेस सब Alice उसे फैक्स करने के लिए कहती है Alice फिर इसे इन्विस्टिकेट करने के लिए उस लड़की के पास आ जाती है Alice ढोंग लेती है कि वो रिपोर्टर है जिसने Adam की इंटर्वी ली थी ये लड़की फिर सब कुछ बताने लग जाती है ये लड़की कहती है कि हम एक पार्टी में थे उसके बाद हम बाहर के Adam मेरे साथ इंटिमेट होना जाता था पर मैंने उसे मना कर दिया था पर फिर भी उसने मेरा कुछ माना नहीं ये लड़की कहती है कि उसने मेरा रेप किया पर उसे इसके लिए कुछ भी बुरा नहीं लग रहा था वो एक मॉंस्टर है इसके बाद Alice वहाँ से चले जाती है और एक्चुल रिपोर्टर के पास मिलने के लिए आती है ये रिपोर्टर का सब कुछ बताती है रिपोर्टर कहती है कि ऐसा कुछ भी मत करो तुम्हें क्यूरैसिटी थी ये ठीक है पर इसी क्यूरैसिटी के चक्कर में लोग हर्ट हो जाते है रिपोर्टर ने Alice और Adam के जोड़ी देखी है उसे मालूम है कि एक दूसरे से बहुत प्यार करते है रिपोर्टर फिर कहती है कि इन सब चीजों को तुम जाने दो इस पर तुम बिलिव नहीं कर सकती जिस कैफे में Alice इस रिपोर्टर से मिलती है इस कैफे में हमें दिखता है कि इन दोनों पर कोई नज़र रख रहा है Alice रात में इनी सब चीजों के बारे में सोचती रहती है Alice रियलाइज करती है कि Adam के साथ उसने शादी तो कर ली है पर Adam के बारे में उसे ज़्यादा कुछ चीजे पता नहीं है हम लोगों के साथ रहते हैं तो उनकी स्टोरी जहें मालूम है उस तरह की स्टोरी उसे कोच ही मालूम नहीं है Alice को फिर रियलाइज होता है कि उपर एक कबर्ड है जो लॉक्ट है वो फिर उपर जाती है चावी लेती है और उसे अनलोक करती है अनलोक करने के बाद उसे बहुत सारे लेटर्स मिलते है ये सब लेटर्स लड़कियों के होते है एक लड़की ने इस लेटर में खाँ होता है कि वो अब Adam के साथ नहीं रह सकती Adam जो भी सब चीज़े करता है वो बहुत ही एक्स्टीम है और उसके साथ ये सब नहीं कर सकती ये लेटर वो बढ़ते बढ़ते ही Adam वहा जाता है ये जल्दी से इस कबोड को बन कर देती है ये जल्दी जल्दी में ही Adam के पास आती है और कहती है कि उसने उसे बहुत मिस किया Adam पहचान जाता है कि कुछ ना कुछ तो गड़बढ़ है जब नेक दिम रेकफास्ट कर रहे होते है तो Adam पुछता है कि मैंने तुमें कल कॉल किया था पर तुम अपने ओफिस में नहीं थी एलिस कहती है कि मैं कलाइन के साथ इक मीटिंग में थी Adam उसे बहुत इंटोरेकेट करता है एलिस इस पर चीट जाती है एलिस इस पर चीट जाती है तो Adam कहता है कि तुम कहा काम करती हो दिन में क्या करती हो यह मुझे पिक्चर करना सही लगता है डेबरा ने एलिस को जो नेकलेज दिया था उसके बारे में उसे बुच्छता है एलिस इसके बारे में भी उसे बता देती है Adam का फिर फ्रेंड वहा आता है Adam की और एक इंटर्विव है तो वहाँ से चला जाता है Adam वहाँ से जाने के बाद एलिस को फिर से एक लेटर मिलता है इस लेटर में लिखा होता है कि तुम उसके साथ कितने दूर तक जा सकती हो अब हम देखते हैं कि एलिस को जो लेटर मिला था जिसमें लड़की एड़म से कह रही थी कि उससे break up करना चाहती है उस लड़की का address वहा होता है तो वहाँ पहुच जाती है यहाँ पूर उस लड़की की मदर होती है यह मदर कहती है कि 8 मेने हो चुके उसकी बेटी घर पर ही नहीं आई यह 8 मेने उसे गायब है तो Alice बहुत ही suspicious हो जाती है एक्चोय में जो लड़की थी उसकी शादी हो गई थी पर वो Adam के साथ trekking करती थी इसी वज़े से उसके साथ वो break up करना चाहती थी इस लड़की की मदर इस लड़की के photo Alice को दिखाती है Adam ने Alice का जिस तरह से photo निकाला था statue के सामने उसी तरीके से इसी लड़की का भी photo वह होता है Alice विर समझ आती है कि Adam इस लड़की के साथ बहुत ही ज़्यादा involved था और Adam इस लड़की का गायव होने के लिए responsible हो सकता है लड़की की मदर कहती है कि Adam भी उससे मिलने के लिए आज आने वाला है Alice दर जाती है क्योंकि Adam उसे spot कर सकता है जल्दी से वहाँ से भाग जाती है रात में Adam जग घर पर आता है तो Alice से बुछता है कि मुझे पता है कि तुम कुछ ना कुछ तो छुपा रही हो Adam Alice को पकड़ता है और table से उसे बान देता है Alice Adam से कहती है कि मुझे सब कुछ लेटर्स मिल चुके थे Adam बहुत इचिट जाता है वो कहता है कि तुम मुझे पर ट्रस्ट क्यों नहीं करती वो सब Adam का पास था उसे भूलाना चाहता है Alice फिर उसे sorry कहती है बोलती है कि मुझे लगा था तुमारे बारे में और भी कुछ जादा में जान सकी तो मैं तुमसे जादा प्यार कर सकूंगी Adam उससे कहता है कि वो तुमसे बहुत प्यार करता हो Alice कहती है कि मुझे अंटाय कर उसे टौलेट जाना होता है जब ये टौलेट के लिए जाती है तो खिड़के से बाहर निकल कर भागने लग जाती है Adam भी ये रिलाइस करता है और वो भी भागता है Alice एक जगा अंदरे में छूप जाती है और Adam उसे ढूननी पाता वो डारेक्ली पुलिस के पास आती है उसे जो लगता है कि Adam ने एक लटकी को मार डाला है पुलिस एलिस को कहते है कि तुम जो सब कह रही हो ये सब ठीक है पर उसके खिलाफ हमारे पास कुछ भी सबूत नहीं है हम उसे आरेस नहीं कर सकते Adam फिर जब पुलिस टेशन से चला जाता है तब एलिस वहाँ से निकलती है वह डारेक्ली डेबरा के पास आती है वह कहती है कि मुझे लगता है कि Adam ने खुन किये है एलिस डेबरा से कहती है कि जो एक्सिडन्ट हुआ था कि तुम्हें लगता है कि वह जान बुझ कर उसने ही किया था एलिस को लग रहाता है कि अपनी गल्फरेंट से भी तंग आ गया था इसी वज़े से उसने अपने गल्फरेंट को भी मार डाला डेबरा कहती है कि मुझे भी उस पर शक है ट्रेकिंग करते वक्ग जो हुक उन्होंने यूज किया था ये बहुत ही स्ट्रॉंग था ये कभी भी टूट नहीं सकता था एलिस कहती है कि हमें उस मिसिंग लड़की की बॉड़ी ढूननी चाहिए एलिस को लगता है कि जहाँ पर उसकी फोटा एडम ले ली थी वही पर ये लड़की गड़ी होगी एलिस और डेबरा तोनों फिर उस जगा पर जाने के लिए निकल पड़ते हैं जब एक कार में होते हैं तो डेबरा कही थी कि जो लेटर तुम्हें आ रहे थे वो में ही सेंड कर रही थी मुझे पता था कि मेरा ब्रदर एक अच्छा आदमी नहीं है वो कुछ ना कुछ तो गलत कर रहा है यह मुझे मालूम था इसलिए तुम्हें वान करने के लिए यह सब लेटर में तुम्हें भेशती थी एलिस को ढूंटे ढूंटे एडम भी डेबरा के घर बर पहुच जाता है वो अंदर आ जाता है और अंदर उसे उस लड़की फोटो मिल जाती है उसे पता चल जाता है कि यह कहा गए होंगे अब एलिस और डेबरा जगा पर पोच कर डिग करने लग जाते है एलिस को थोड़ी देर बाद बौडी मिल जाती है अब वो बहुत इडर जाती है उसने प्रूफ कर डाला है कि एडम ने यह सब क्या होगा और भी डिग करती है तो उसे एक नेकलेस मिलता है यह वही सेम नेकलेस है जो डेबरा ने एलिस को दिया था डेबरा फिर कहती है कि यह सही है मैंने ही उस रेटगी को मारा था अडरम का जो एक्सिडन्ट था यह डेबरा ने करवाया था अलिस को धक्का लगता है वो पुछती है तुम यह सब क्यों रही थी डेबरा कहती है कि सिलक के साथ इस घर में तुम जो सब कर रहे थे तो तुम्हें क्या लगता है कि Adam को एक किसने सिखायोगा यानि कि डेबरा बच्पन से पागल थी और Adam के साथ इंटिमेट हुआ करती थी डेबरा फिर ये क्याकर शवल निकालती है और Alice को मारने लग जाती है Adam भी वहाँ पहुच जाता है Adam डेबरा को मार कर घायल कर देता है Alice वहाँ से भाग गई होती है थोड़ी देर में Alice वहाँ थी है Adam के पीचे से डेबरा फिर से उसे मारने के लिए आ रही होती है पर इस बार Alice के पास जो फ्लेयर गन चर्च में रखते थे वह है इस फ्लेयर गन से वह डेबरा को मार डालती है Adam कहता है कि मुझे लगा था कि अगर तुम मुझे पर ट्रस्ट कर पाओगी तो मुझे कुछ भी तुमें बताने की जरुवत नहीं पड़ेगी इसके बाद पुलिस को पुलवाया जाता है यह सब केस वेकरा क्लोज हो जाती है Adam अपनी जिन्दगी में हर चीज एक्स्ट्रीम करता है पर इस एक्स्ट्रीम जिन्दगी एलिस नहीं जी सकती है उसे जरा स्टेबल लाइब जीनी है इसी वज़े से अब वो आड़म के साथ नहीं रहना चाती वो उसके साथ ब्रेक अप कर लएती है वो हमसे कहती है कि वो अभी भी Adam को याद करती है वो दो साल बात फिर अड़म से मिली थी पर इस बार उसने उससे कुछी बात नहीं की थी उसे पता है कि अड़म के साथ उसके रिलेशनशिप गलत है यही यह movie end हो जाती है अगर हम movie में Alice के बारे में बात करें तो उसने अपने boyfriend पर cheat किया Adam को जानती भी नहीं थी फिर भी उसने उसके साथ चादी कर ली जब उसे यह realize हुआ तो सब चीज़े बाहर आने लग गए Adam के बारे में उसे सब कुछ चीज़े पता चलिए और उसके बाद उसके साथ रह नहीं पाई movie में Adam Violent ही हमें दिखाया क्या है उसने किसी का murder नहीं किया है पर एक लड़की ने कहा था कि उसका उसने rape किया है तो यह भी सच हो सकता है Alice को item के साथ रहना dangerous ही था तो यह सही decision था अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आता रहता हो प्लीज चानल को subscribe कर दीजे और bell notification आइकोन दबाना में मत भूलिए फिर से मिलेंगे और एक नई movie साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्यार रखिये